9 मार्च के लगभग 60 दिन बाद रूस ने पूरे यूक्रेन पर बारूदी बरसात कर दी है। पूरा यूक्रेन धुआं धुआं हो चुका है। यूक्रेन के शहरों पर पुतिन के क्रोध की बरसात हुई है। नाटो से हथियार मिलने के बाद 27 अप्रैल को जेलेंस्की ने स्प्रिंग ऑफेंसिव की शुरुआत की, लेकिन यूक्रेन की सेना को नाटो ने पहले ही चेतावनी भी दे दी थी कि रूस की शक्ति को कम ना आंका जाए। रूस ने 27 और 28 अप्रैल को ही यूक्रेन पर जवाबी कार्रवाई शुरू कर दी। यूक्रेन की जमीन रूस के बारूद से सुलग उठी है। किस तरह का हमला किया गया आपको बताते हैं। रूस ने यूक्रेन के 27 शहरों पर अटैक किए हैं। यूक्रेन के क्रेमेनचुक शहर पर मिसाइल हमला किया गया है। नीप्रो शहर में भी बड़े धमाके सुने गए हैं। मिकोलेव शहर पर भी मिसाइल स्ट्राइक हुई है। मिकोलेव शहर में वॉर रूम मीटिंग के दौरान यूक्रेन और ब्रिटेन के 20 ऑफिसर मारे गए हैं। पोल्टावा शहर पर भी बारूद बरसाया गया है। चरकासी क्षेत्र में रूस की मिसाइल एक रेजिडेंशियल इमारत पर गिर गई है। राजधानी कीव में कई जगह विस्फोट हुए हैं। सेवेस्क शहर में यूक्रेन का सैन्य ठिकाना पूरी तरह से तबाह कर दिया गया है। देखिए किस तरह के हमले किए हैं रूस ने। चौतरफा हमला किया गया यूक्रेन के 27 शहरों पर। मिकोलेव शहर में भी मिसाइल हमले से कई लोगों की मौत हुई है। रूस ने हमले के जरिए कामिकाजी ड्रोन इस्तेमाल किए। क्रूज मिसाइलों से भी हमले किए गए। रूस की वायुसेना ने फाइटर जेट से अटैक किया है। इसके अलावा TU nuclear bomber से भी बॉम्ब ड्रॉप किए गए हैं। ये अपने आप में बड़ी खबर है क्योंकि TU nuclear bomber से भी बम गिराए गए हैं। यूक्रेन के स्प्रिंग ऑफेंसिव का यह सबसे विध्वंसक जवाब है जिससे पूरा यूक्रेन दहल उठा है। देखिए पुतिन की क्रोध अग्नि से जलते यूक्रेन के ताजा हालात इस समय क्या हैं।
27 अप्रैल को जब ज़ेपोरिजिया से यूक्रेन ने अपने स्प्रिंग ऑफेंसिव की शुरुआत की, तभी यह तय हो गया था कि रूस का पलटवार होगा, बहुत विध्वंसक प्रहार होगा। रूस की सेना ने यूक्रेन पर विध्वंसक प्रहार किया और ओमान क्षेत्र के चरकेसी में एक मिसाइल इस इमारत पर गिरी। इमारत का बड़ा हिस्सा तबाह हो गया, अपार्टमेंट में आग लग गई। रूस के इस हमले में 13 नागरिकों की मौत हो गई और 33 से ज्यादा घायल हो गए। मिसाइल हमले से इमारत के आसपास वाला इलाका भी तबाह हो गया। कारों में आग लग गई। चरकेसी की इस इमारत में फंसे लोगों को बाहर निकालने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया गया। फायर फाइटर्स मौके पर पहुंचकर आग बुझाने में जुट गए। रूस ने नीप्रो शहर पर भी बड़ा अटैक किया। रूस के हमले में दो बड़ी इमारतें तबाह हो गई, जो देखने में सेना के गोदाम जैसी नजर आ रही हैं। इमारतों पर हुए हमले के बाद आग लग गई और धुएं के कॉलम कई किलोमीटर दूर से नजर आने लगे। नीप्रो में भी फायर फाइटर आग बुझाने की कोशिशों में जुट गए, लेकिन आग इतनी बड़ी थी कि बुझाने में कई घंटे लग गए। यूक्रेन का शहर शहर सुलग रहा है, हर तरफ धमाके सुनाई दे रहे हैं और सायरन बज रहे हैं। जैसा हाल चरकेसी और नीप्रो का है, वैसा ही हाल मिकोलेव शहर का भी है।
रूस के हमले से एक इमारत में आग भड़क उठी। खिड़की से निकलती आग की लपटें हमले की तीव्रता की गवाही दे रही हैं। इमारत में फंसे लोगों को दरवाजे काट कर निकाला गया। रात को हुए हमले के बाद दिन में मंजर भयावह नजर आने लगा। रूस की स्ट्राइक से मिकोलेव का बड़ा इलाका तबाह हो गया। यूक्रेन को रूस के काउंटर अटैक में जबरदस्त नुकसान उठाना पड़ा है। मिकोलेव शहर पर हुई स्ट्राइक में यूक्रेन को सबसे ज्यादा नुकसान उठाना पड़ा है। मिकोलेव शहर में यूक्रेनी सेना के अफसर बैठक कर रहे थे। इस बैठक में कुछ विदेशी सैन्य अधिकारी मौजूद थे। बैठक में 30 अप्रैल को क्रीमिया पर हमले की रणनीति बनाई जा रही थी। रूस को बैठक की खुफिया जानकारी मिली। रूस ने उस इमारत पर मिसाइल अटैक कर दिया जहां सैन्य अफसर मौजूद थे। रूस के हमले में यूक्रेन के 20 हाई रैंक सैन्य अधिकारी मारे गए। उनके साथ विदेशी सैन्य अधिकारियों की मौत की भी खबर है। विदेशी सैन्य अधिकारी ब्रिटेन या अमेरिका के होने का अंदाजा जताया गया है। रूस ने मिसाइल स्ट्राइक के साथ साथ आर्टिलरी और इन्फेंट्री से भी यूक्रेनी ठिकानों पर अटैक किए हैं। यूक्रेन के सेवर्स्क इलाके में रूस ने इतना जबरदस्त हमला बोला कि यूक्रेनी फौज को अपना सैन्य ठिकाना छोड़कर भागना पड़ा। यूक्रेन के इन सब इलाकों के साथ साथ राजधानी कीव में भी कई जगह धमाके सुने गए। बीती रात से कीव में लगातार एयर रेड अलर्ट के सायरन बज रहे हैं। यूक्रेन सरकार ने पूरे देश में एयर रेड अलर्ट जारी कर दिया है। यूक्रेन पर यह हमले 3500 किलोमीटर दूर कैस्पियन सागर से किए गए। साथ ही ब्लैक सी से भी यूक्रेन पर मिसाइलें बरसाई गई। यूक्रेन के वॉरशिप से क्रूज और शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइलों से हमले किए गए। यूक्रेन ने दावा किया है कि रूस ने कुल 23 क्रूज मिसाइलें दागी। 23 में से 21 मिसाइलें यूक्रेन के एयर डिफेंस सिस्टम ने इंटरसेप्ट की। रूस के 2 ड्रोन भी तबाह कर दिए। काउंटर ऑफेंसिव शुरू करने से पहले नेटो कमांडर ने यूक्रेन को चेतावनी दी थी कि रूस अभी बहुत ताकतवर है और बड़ा हमला करेगा। उन हमलों की शुरुआत हो चुकी है। अगर यूक्रेन ने क्रीमिया की तरफ बढ़ने की कोशिश की तो महाविनाश आना तय माना जा रहा है। Bureau report, TV9 Bharatvarsh.